ओम शांति। 31 दिसंबर बाबा मिलन की अव्यक्त मुरली जो शांति वन में चलाई गई, अभी हम उसकी कुछ मुख्य पॉइंट दोहराएँगे। मुरली की शुरुआत में बाबा ने कहा, आज बाप दादा हर एक बच्चे को स्नेह और बाप दादा के लव में लवलीन स्वरूप में देख रहे हैं। हर बच्चा परमात्म प्यार में चमक रहा है। बाबा ने बच्चों को तीन प्रकार की बधाई दी। पहली बधाई अपने नए जीवन की बधाई, दूसरी नए युग की और तीसरी परिवार और बाप से मिलन की बधाई। फिर बाबा ने कहा कि पुराने साल को जब हम विदाई देते तो वह भूल जाता है, नया साल ही हमारे सामने आता है। ऐसे ही आपके सामने पुरानी दुनिया को बधाई नहीं, लेकिन नई दुनिया को बधाई दे रहे हैं। फिर बाबा ने बच्चों को इस नए साल पर एक गिफ्ट दी। बाबा ने कहा, पुराने स्वभाव संस्कार को विदाई देकर नई दुनिया में जाने की गिफ्ट बाप बच्चों को दे रहे हैं। ऐसे गोल्डन वर्ल्ड की गिफ्ट लेकर आपको नशा है ना कि हम गोल्डन वर्ल्ड के अधिकारी हैं। फिर बाबा ने बच्चों को डायरेक्शन दिया कि बच्चे, यह गिफ्ट आप सभी को देनी है। बाबा ने दो प्रकार की गिफ्ट बच्चों को देने के लिए कहा। पहली गिफ्ट नई दुनिया की और दूसरी गिफ्ट है आपके पास जो बहुत सारे खजाने हैं, गुणों का, शक्तियों का, स्वमान का, तो ये गिफ्ट भी आप सभी को देनी है। फिर बाबा ने कहा कि चारों तरफ दुख अशांति है, ऐसी दुखी आत्माओं को कम से कम यह संदेश तो जरूर दो कि अभी बाप आए हैं, अब से अविनाशी वर्षे के अधिकारी बन जाओ। बाप दादा को हर बच्चे पर रहम आता है, आपको भी विशेष रहम दिल कल्याणकारी स्वरूप धारण कर सबको संदेश देना है। फिर बाबा ने कहा कि बाप दादा इस नए साल पर बच्चों में एक विशेष बात देखना चाहते हैं। जैसे हर एक के दिल में उमंग है, लक्ष्य है कि हम बाप समान बनने वाले हैं, लक्ष्य है कि हम बाप समान बनेंगे ही, तो जैसे लक्ष्य है ऐसे अभी बाप दादा लक्ष्य के साथ लक्षण भी देखना चाहते हैं। फिर बाबा ने हम बच्चों को उदाहरण देते हुए समझाया कि जैसे देह अभिमान के संस्कार नेचुरल हो गए, मेहनत नहीं लगती, ऐसे देही अभिमानी बनने की नेचर भी नेचुरल हो जाए।
बाबा कहते कि बाप के पास समाचार आते हैं, देह अभिमान को मिटाने में बच्चों को मेहनत लगती है। बाबा बच्चों की मेहनत देखना नहीं चाहते, बाबा को बच्चों की मेहनत अच्छी नहीं लगती। बच्चे मेहनत मुक्त हो जाए और नेचुरल नेचर बन जाए, इसको कहा जाता है लक्ष्य और लक्षण समान बनना। फिर देखना बाप समान बनना बहुत सहज और नेचुरल नेचर लगेगा। फिर बाबा ने ब्रह्मा बाबा का उदाहरण देते हुए हमें समझाया। बाबा ने कहा कि जैसे ब्रह्मा बाप को देखा, इतने बड़े परिवार की जिम्मेवारी होते भी नेचुरल नेचर देही अभिमानी की रही। बच्चों के ऊपर भी जिम्मेवारी है, पर ब्रह्मा बाप के आगे वह जिम्मेवारी क्या है? बाबा ने कहा कि ब्रह्मा बाबा ने शिव बाबा की मदद से करके दिखाया कि करावनहार करा रहा है, हम करनहार बाप समान न्यारे और प्यारे हैं। बाबा ने कहा अगर ब्रह्मा बाप समान बनना है तो मनसा वाचा कर्मणा जो भी ड्यूटीज हैं उसमें करावनहार शिव बाबा याद रहे। मैं करनहार हूँ, ट्रस्टी हूँ, यही पार्ट पक्का करना है। फिर बाबा ने बताया कि माया भी बाप के पास आती है और कहती है कि मैं तो समझती हूँ मेरे जाने का समय है, पर कोई बच्चे मेरा आह्वान करते हैं तो मैं क्या करूँ? पुराने वर्ष के साथ माया को भी विदाई देनी है। बाबा ने कहा कि इस पुराने वर्ष में हमें माया को भी विदाई देनी है। फिर बाबा ने कहा कि क्यों बाप दादा इस स्थिति पर जोर दे रहे हैं? क्योंकि अचानक का समय है, फिर आप नहीं कर सकोगे, इसलिए जितना हो सके पाँच मिनट, छः मिनट, सात मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट, टोटल चौबीस बार करो, लेकिन जितना हो सके इस स्टेज का अनुभव करो। बहुत काल का अभ्यास होगा तभी बहुत काल की प्राप्ति होगी। बाबा ने कहा कि कम से कम दस मिनट हो तो अच्छा है। ऐसा समय आएगा जो आप लोगों को अपने लिए और विश्व के लिए भी किरणें देनी पड़ेगी, इसलिए जितना ज़्यादा समय कर सको उतना अच्छा है।
फिर बाबा ने अमृत वेले बच्चों को कुछ गिफ्ट दी। बाबा ने कहा कि बच्चों को अमृत वेले सोमानों की बहुत बड़ी माला दी। चलते फिरते सोमानों की माला घुमाते जाओ तो बहुत मज़ा आएगा। ये सोमान देने वाला कौन है? कितने बड़े सोमान हैं। बाबा कहते, ये सोमान संगम युग की देन है। बाबा बच्चों को जब देखता है तो स्वमान की स्थिति में ही देखता है। वाह बच्चे वाह, तो स्वमान की अथॉरिटी में रहो कि मैं कौन हूँ। जहाँ स्वमान है वहाँ देह अभिमान नहीं होगा। फिर बाबा ने कहा कि बच्चे, इस नए साल में माया को और व्यर्थ संकल्पों को विदाई दो। व्यर्थ संकल्प में संकल्प तो व्यर्थ जाते ही हैं, समय भी व्यर्थ जाता है। ये व्यर्थ संकल्प बाप समान बनने नहीं देते, इसलिए सदा समर्थ संकल्प ही चलाएं। फिर बाबा ने कहा कि अगर पुरुषार्थ करते हुए कोई भी बात आए तो वह बाप को दे देनी है। देने के लिए बाबा ने हमें छोटे बच्चे का उदाहरण दिया। बाबा ने कहा कि जैसे छोटा बच्चा होता है, उनसे कोई चीज़ संभलती नहीं तो वो मम्मी को दे देता है। ऐसे बाबा ने कहा कि तुम भी छोटे बच्चे बन जाओ और बाप को वह बात दे दो। लेकिन अगर उसके बाद भी बात आती है तो फिर बाबा ने कहा कि फिर अगर आई तो याद रखना कि दी हुई चीज़ यूज नहीं की जाती। यह तो बाप की अमानत है और अमानत को फिर से यूज नहीं किया जाता। मैंने ये चीज़ बाप को दी तो फिर से नहीं लेनी है। अंत में बाबा ने बच्चों को नए साल की मुबारक दी। बाबा ने कहा, नए साल की बाप बच्चों को बधाई दे रहे हैं। बाबा ने कहा, हैप्पी न्यू ईयर। बाबा ने कहा कि आप सभी के लिए हर दिन हैप्पी है। संगम युग का हर दिन उत्सव है। हमारे लिए वर्ष कल्याणकारी है, आगे बढ़ने और बढ़ाने का है, इसलिए सदा ही हैप्पी हैप्पी हैप्पी। अच्छा, ओम शांति।